आज हम बात करेंगे अपने farm से, जैसे हमारे पास चार गाय मिल्किंग वाली है तो इन सभी गायों के बारे में आज हम लोग 2023 में कितना दूध निकाली है, ये सब रिकॉर्ड जानेंगे, क्योंकि ये जानना ज़रूरी है कि आपका जो काल्विंग होता है जब से और उस वक्त तक, ड्राई पीरियड तक कितना दूध निकालती है। अगर हम लोग सेमेन लगाते हैं, जैसे हम ब्रीडिंग कर रहे हैं तो ब्रीडिंग वाला पशु कितना आपका दूध कर रही है। जैसे हम यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं तो हमारा सबसे ज़्यादा ब्रीड में अगर यहाँ पे हमारी जो गाय है तो ये फोतर जो देखने के लिए मिलता है। और इसमें हम लोग देखेंगे कि किसका सबसे ज़्यादा दूध रहा 2023 में और कितने मंथ में कितना हुआ, क्योंकि हमारा जो एप्लीकेशन हम farm ट्री एप्लीकेशन यूज़ करते हैं उसमें कुछ आ, हमने स्टार्टिंग टाइम से इस्तेमाल नहीं किया है, लेकिन अगस्त से मैंने ऐड करना शुरू किया, लेकिन कुछ का एवरेज मिल्क निकाला। जैसे जर्सी हमारी है तो जर्सी का जैसे सात के जी पर डे के हिसाब से मैंने एक एवरेज निकाला, जो कि उसका तीन मंथ या चार मंथ जो उसका दूध था वो दस के जी बारह के जी भी इस तरह का होता था, क्योंकि उसके साथ एक बच्चा भी पिलाया है। तो मैंने सात के जी स्टार्टिंग टाइम से निकाल रहा हूँ और अभी उसका दूध जो बात कर लेते हैं तो दूध की तो साढ़े छः के सात के बीच में अभी भी रहता है। तो मैंने एक सात से निकाला है। मैं उसका कैलकुलेशन इसलिए नहीं रख रहा हूँ कि वो छोटी कद की गाय है, वो farm के लिए सही गाय नहीं है, लेकिन फिर भी उसको लेकर चलता हूँ। तो चलिए आज इसके बारे में जानेंगे। उससे पहले मैं आपको एक ही चीज़ कहूँगा कि हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि हमारे आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहे। यहाँ अपने डायरी पे मैंने लिख भी रखा है 2023 में सबसे ज़्यादा दूध देने वाली पशु, तो काल्विंग डेट से मैंने ऐड किया है। तो हम सबसे पहले जर्सी को हमने लिखा है, तो जर्सी का काल्विंग जो डेट था वो अट्ठाईस जीरो दो तेईस को, यानी दस महीना दूध की, तो इक्कीस सौ के जी यानी लास्ट दिसंबर तक इसमें ऐड है। फोतर की अगर बात कर लिया जाए तो एक छः तेईस से यानी सात महीना ये 2023 तक दूध जो निकाली है वो तैंतीस सौ साठ के जी मिल्क, इसका एवरेज मिल्क मैंने निकाला है सोलह के जी पर डे के हिसाब से, जो कि इसका पहले दूध ज़्यादा था। अभी भी इसका पंद्रह सोलह के जी दूध इसका अभी भी रहता है, लेकिन इसका एप्लीकेशन में नहीं होने की वजह से हमने एक एवरेज मिल्क निकाल कर वो बतलाया है। हमरा की अगर बात कर लिया जाए तो इसका एप्लीकेशन के हिसाब से तीन महीना दस दिन इसका मिल्क निकला लास्ट दिसंबर तक, तो इसमें बारह सौ संतानवे पॉइंट चौंतीस के जी मिल्क है। शीतल की अगर बात कर लिया जाए तो चार दस तेईस से तीन महीना दूध निकाली इसका, जो कि सोलह सौ दो पॉइंट अंठावन के जी मिल्क ये निकाली है। यहाँ पे आपने देखा कि हमारी जो तीन महीने वाली जो दो गाय यहाँ पे दिख रही है, हमरा और शीतल, माँ बेटी कह सकते हैं, तो इसका बारह सौ है, जो कि तीन बाट से दूध निकाला गया। इसका चार बाट से सोलह यानी दस दिन का आगे पीछे है, तो हमरा भी कम नहीं रही माँ से, यह भी गाय बढ़िया थी हमरा, जो कि एक थन खराब होने की वजह से थोड़ा दूध इसका कम हुआ, लेकिन ये भी गाय कम नहीं है। चार ब्यात को होते हुए भी इतना बढ़िया दूध निकाल रही है। लेकिन जैसे ही जनवरी ख़त्म हो जाएगा तो फिर इसका दूध अभी बढ़ेगा। हमरा भी अभी दूध करेगी, दोनों को AI फिर से किया हूँ और इस बार देखते हैं कि ये कंसीव कर जाती है तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि तीन महीना हो चुका है और तीन महीने में गाय कंसीव कर जाना चाहिए। फोतर की अगर बात करते हैं तो काफ़ी बढ़िया ब्रीड में है, जो कि काफ़ी शानदार गाय है। थोड़ी सी ये प्रेग्नेंट नहीं हो रही है, कंसीव नहीं कर रही है, जिसकी वजह से हम लोग को काफ़ी दिक्कत आ रहा है। और इसको हम लोग सेमेन भी बढ़िया लगा रहे हैं ताकि ये कंसीव कर जाए, तो इससे बच्चा जो है काफ़ी बढ़िया आने वाला है। तो इसमें तो इस तरह का दिक्कत आ रहा है, लेकिन इसका दूध की अगर बात कर लिया जाए तो मैंने 16 केजी पर डे के हिसाब से एवरेज मिल्क निकाला है, तो इसका लगभग 3360 केजी सात महीने का दूध है, यानी 2023 तक, यानी लास्ट दिसंबर तक का मैं बात कर रहा हूँ। भैंस के हमने रिकॉर्ड नहीं किया है, तो सबसे बेस्ट जो गाय हमारी 2023 की रही है ब्रीड के मामले में, दूध के मामले में, अगर कोई ऑर्डर के मामले में अगर गाय देखा जाए तो काफ़ी बढ़िया गाय वो हमारी जो है फोतर है, काफ़ी शानदार गाय है, इसमें कोई शक नहीं है, गाय बढ़िया है। लेकिन थोड़ा सा इसके साथ प्रॉब्लम आ रहा है कि ये कंसीव नहीं कर रही है, सात महीने की हो गई, उस वक्त हम लोग छोड़ दिए थे गर्मी के समय में, और इस बार अभी AI किया जा रहा है तो ये कंसीव नहीं कर पा रही है। तो देखते हैं कंसीव कर जाएगी तो काफ़ी बढ़िया होने वाला है। और बाकी अगर farm की बात कर लिया जाए इधर तो काफ़ी बढ़िया है, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं है। इधर देख सकते हैं काफ़ी बछड़ी खा पी रही है, जो खा ली है वो बैठ रही है इधर। यहाँ पे देख सकते हैं धेनु है, QASWA है। कैसा लगा आज का वीडियो? वीडियो बढ़िया लगा तो प्लीज़ लाइक से ज़रूर कर दें। Thank you.